Hey guys, BSc nursing का number one channel study medium आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको नर्सिंग का बहुत ही अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और अगर पूरा प्लेलिस्ट देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दे रखा है, और पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो हमारा ऐप को जरूर डाउनलोड करें, ऐप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो Class को एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं इसका Class.
पहला क्वेश्चन है, रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित जनगण मन सबसे पहले जनवरी उन्नीस सौ बारह ईस्वी में किस शीर्षक से प्रकाशित हुआ था? जय हे, राष्ट्र जागृति, भारत विधाता या फिर मातृभूमि। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है जय हे। ठीक है, ये जय हे के शीर्षक से प्रकाशित हुआ था। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन से ड्रेन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? वेरी इंपॉर्टेंट। बाल गंगाधर तिलक, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले या फिर गोविंद रानाडे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ने ड्रेन का सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुर्तगालियों ने गोवा को किस वर्ष में हस्तगत किया था? मतलब पुर्तगाली जब भारत में आए तो उन्होंने गोवा को अपना फैक्ट्री बनाया और गोवा को अपने कब्जे में लिया, तो किस वर्ष वो लिया था? और चौदह सौ छियानवे, पंद्रह सौ दस और पंद्रह सौ चौबीस या फिर पंद्रह सौ छप्पन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B fifteen ten. Okay, next question है, भारत में पहला समाचार पत्र निम्न में से किसने शुरू किया था? दादा भाई नौरोजी ने, डब्ल्यू सी बनर्जी ने, रविन्द्रनाथ टैगोर ने या फिर जेम्स ए हिक्की ने। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D James A Hicky ने सबसे पहले आ, समाचार पत्र जो है वो भारत में शुरू किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे वैशाली में, श्रावस्ती में, कौशाम्बी में या फिर राजगिरी में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी श्रावस्ती में। बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश श्रावस्ती में दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन से महाभाष्य के लेखक पतंजलि समसामयिक थे चंद्रगुप्त मौर्य के, अशोक के, पुष्यमित्र शुंग के या फिर चंद्रगुप्त प्रथम के। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पुष्यमित्र शुंग के। ठीक है, महाभाष्य का जो लेखक थे जिनको पतंजलि के नाम से जाना जाता है, पतंजलि जो थे वो पुष्यमित्र शुंग के समकालिक थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था? तो ब्राह्मण पर जजिया कर लगाने वाला सुल्तान कौन था? बलबन, फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या फिर मोहम्मद बिन तुगलक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक ने ब्राह्मण पर जजिया कर लगा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन से किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक देश में राज किया था?
खिलजी वंश, लोधी वंश, दास वंश या फिर तुगलक वंश। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तुगलक वंश। ये दिल्ली सल्तनत का सबसे अधिक समय तक राज करने वाला राज्य था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैडलर आयोग संबंधित था न्यायपालिका से, राजस्व प्रशासन से, शिक्षा से या फिर पुलिस प्रशासन से। सैडलर आयोग वेरी इंपॉर्टेंट है, यह किससे संबंधित है? यह शिक्षा से संबंधित था। ओके, सैडलर आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन से नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? मोतीलाल नेहरू ने, सी आर दास ने, जवाहरलाल नेहरू ने या फिर एस सी बोस ने। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जवाहरलाल नेहरू ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जब लाहौर में अधिवेशन हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में, तब उसकी अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन से बेरोजगारों के सहायतार्थ दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी? बलबन ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने या फिर फिरोज शाह तुगलक ने। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फिरोज शाह तुगलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह ने बलबन द्वारा प्रारंभ किया गया दरबारी रिवाज जिसको सिजदा बोला जाता है उसको समाप्त कर दिया था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या फिर औरंगजेब। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शाहजहां। शाहजहां ने क्या किया? सिजदा को खत्म कर दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त सम्राट जिसने हुनों को पराजित किया था वो कौन से गुप्त सम्राट थे? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, स्कंदगुप्त या फिर रामगुप्त। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त ने हुनों के आक्रमण को विफल करके हुनों को पराजित किया था। ये डकैत थे जो आके भारत में आक्रमण करते थे, उस टाइम स्कंदगुप्त ने इसको हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन से अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासन कौन था? प्रताप रुद्रदेव, रामचंद्र देव, मलिक काफूर या फिर राणा रतन सिंह। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रामचंद्र देव। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक था रामचंद्र देव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफा क्या था? एक दानशाला, एक खैराती अस्पताल, एक पुस्तकालय या फिर तीर्थ यात्रियों के लिए एक अतिथि गृह। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एक खैराती अस्पताल था। खैराती अस्पताल मीन्स पूरी तरह फ्री थी, उसमें कोई भी शुल्क नहीं लिया जाता था और निःशुल्क सभी की चिकित्सा होता था। तो फिरोज शाह तुगलक ने ये बनाया था, इसका नाम था दारुल उल सफा। तो ये एक अस्पताल था। नेक्स्ट क्वेश्चन से स्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया गया? जमींदारों के साथ, ग्रामीण समुदायों के साथ, मुकदमों के साथ या फिर किसानों के साथ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है जमींदारों के साथ। स्थायी बंदोबस्त जो हुआ था वो जमींदारों के साथ लागू हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री के समय भारत स्वतंत्र हुआ था?
एटली, चर्चिल, फ्रैंकलिन या फिर नेविल चैम्बरलेन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एटली। ठीक है, एटली नामक प्रधानमंत्री जो कि ब्रिटिश के प्रधानमंत्री थे उस टाइम नाइनटीन फोर्टी सेवन में, तब भारत आज़ाद हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से बौद्ध संघ के नियम मूलतः किस पुस्तक में दिए गए हैं? त्रिपिटक में, विनय पिटक, अधि धम्म पिटक या फिर सुत्त पिटक। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विनय पिटक। विनय पिटक एक बौद्ध ग्रंथ है। ठीक है, विनय पिटक जो है वो एक बौद्ध ग्रंथ है और इसमें बौद्ध संघ के सारे नियम को यहाँ पे वर्णित किया गया है। ठीक है, विनय पिटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कल्पसूत्र के लेखक कौन थे? सिमुक, पाणिनि, भद्रबाहु या पतंजलि। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भद्रबाहु। भद्रबाहु ने कल्पसूत्र की रचना की थी। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन से गुरु गोविंद सिंह की हत्या सत्रह सौ आठ ईस्वी में किस जगह पे हुई थी? अमृतसर, किरतपुर, नांदेड़ या फिर आनंदपुर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नांदेड़। नांदेड़ में गुरु गोविंद सिंह की हत्या हुई थी। गुरु गोविंद सिंह सिख के दसवें गुरु थे और इनकी हत्या कब हुई थी? सत्रह सौ आठ ईस्वी में। ठीक है, तो आप हमारे ऐप के साथ ज्वाइन हो जाओ। आपको यहाँ पे सक्सेस बैच मिलेगा जो Aiims के लिए एकदम परफेक्ट होगी। यहाँ पे आपको recorded classes, live classes, chapter wise notes, doubt session, practice set, weekly test और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के कंप्लीट सॉल्यूशन मिलेंगे। और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की गारंटी है। ये कोर्स आपको सिर्फ और सिर्फ फोर नाइन नाइन में कराया जाएंगे पूरा एकदम, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता आपका कोर्स क्लासेस चलेगी। ऑलरेडी क्लासेस चल रही है, सभी लोग जल्दी जल्दी ज्वाइन हो जाओ। उसके बाद आपको प्रैक्टिस के लिए हमने एक पीडीएफ प्रोवाइड कराया हुआ है जिसमें आठ हज़ार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं जो हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में मिलेगी और इसमें आपको सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चंस मिल जाएंगे। ये आपको वन फोर नाइन में मिलेगा, ये भी आपको हमारे ऐप में ही मिलेगा। ठीक है, तो All Subject का प्रैक्टिस करना तो ये पीडीएफ आप ले लेना और ऐप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर जाके प्ले स्टोर में सर्च करना Study Medium, आपको दिख जाएगी। और कोई भी डाउट अगर हो तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करना, आपको इंस्टेंट सॉल्यूशन मिलेगा। और अगर आपको कोर्स परचेज करने में प्रॉब्लम होती है तो आप इस नंबर पर डायरेक्ट फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर दो और आप हमें व्हाट्सअप कर देना, आपका कोर्स एक्टिव हो जाएगा। ठीक है, ये वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।